सो हेलो गाइज, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। और जैसा कि गाइज pi network में सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग में अगर है तो है कि एक पाई की वैल्यू कितना जाएगा। जैसे कि आप भी अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपके मन में भी ये जिज्ञासा होगा कि आने वाले टाइम में हमें एक पाई की वैल्यू कितना देखने को मिल सकता है। तो जैसे ही गाइज आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो अभी का अपडेट है और साथ साथ में यहाँ पर प्राइस प्रिडिक्शन को लेकर के, और तीसरी बात जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अगर आप pi network में पिछले तीन साल से माइनिंग कर रहे हों या आप एक नए यूजर्स हैं, सभी के लिए ये थर्ड वाला जो अपडेट है इंपॉर्टेंट है, क्योंकि pi network में पाई कॉइन की माइनिंग करना ही इंपॉर्टेंट नहीं है गाइज। यहाँ पर आप अपने पाई कॉइन को सेफ रखना भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर बहुत से ऐसे स्कैमर्स हैं जो आपके यहाँ पर अकाउंट को हैक करने की कैपेसिटी रखते हैं। वो किस प्रकार से वो कर सकते हैं इसका भी इंफॉर्मेशन मैं दूंगा। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं मेननेट Migration से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन आया हुआ है। यह जो अपडेट है गाइज उन लोगों के लिए है जिनका केवाईसी कंप्लीट हो चुका है। अगर आपका केवाईसी कंप्लीट हो गया है तो आप, मैं ऐसा करता हूं कि अभी तक आपने पाई मेननेट Migration का जो प्रोसेस है कंप्लीट कर लिया होगा, क्योंकि गाइज इससे रिलेटेड यह जो अपडेट अभी आप जैसे कि होम स्क्रीन पर देख रहे हैं, इससे पहले ही गाइज मैंने कल ही इसके बारे में अपडेट दे दिया है, जिसका वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, जा करके वॉच कर सकते हैं अगर आपका माई मेननेट Migration कंप्लीट नहीं हुआ होगा तो ठीक है। वहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस बताया हुआ है। आगे यहाँ पर गाइज फिर भी मैं रैंडमली यहाँ पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ कि मेननेट Migration जिनका केवाईसी कंप्लीट हुआ है वही आगे ये प्रोसेस कर सकते हैं। इसके लिए गाइज आपके पास क्या होना चाहिए, जैसे कि मैंने थ्री डॉट पे क्लिक किया है, मेननेट का option आता है, मेननेट में यहाँ पर option आ जाता है मेननेट चेकलिस्ट का। जो यहाँ पर आज के अपडेट में पाई कोटी में इंस्ट्रक्शन दिया है, पहला इंस्ट्रक्शन यही दिया है कि आपका ये जो स्लॉट है ये कंप्लीट होना चाहिए। जैसे कि डाउनलोड पाई ब्राउजर एप्लीकेशन का हुआ, ऐसे ही आगे यहाँ पर जो बताया गया है कि सबमिट योर केवाईसी एप्लीकेशन, ठीक है। इसके बाद वेट फॉर केवाईसी रिजल्ट का option है, जो लास्ट में है यहाँ पर माइग्रेट टू मेननेट का। हालांकि लास्ट तो option है यहाँ पर ये invite your team to complete KYC to Pi, ठीक है। तो ये क्या है, ये तो अलग uh, यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाता है, जो आज का सब्जेक्ट है उस पर हम फोकस करते हैं। तो माइग्रेट टू मेननेट का जो है गाइज, अगर आपका केवाईसी कंप्लीट हो गया है तो मैं आशा करता हूँ कि माइग्रेट टू मेननेट का ये जो प्रोसेस है ये आपका कंप्लीट हो गया होगा। इसके बाद में गाइज आगे का जो प्रोसेसिंग है वो प्रोसेसिंग मैंने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया है, आप जा करके उसे वॉच कर सकते हैं। तो जैसे ही गाइज यहाँ पर Migration डिटेल्स का जो option है इसमें हम क्या कोर टीम ने मेंशन किया है ये हम जान लेते हैं। तो जैसा कि गाइज यहाँ पर जो अनाउंसमेंट है इन इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस किया गया है, पहला, दूसरा और तीसरा। पहले में यहाँ पर जो डिस्कस किया गया है गाइज की आप किस प्रकार से माइग्रेट कर सकते हैं अपने पाई कॉइन को, ठीक है, मेननेट में कैसे माइग्रेट कर सकते हैं, जिसका वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। और गाइज मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही अमेजिंग लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है गाइज। इसके साथ साथ में गाइज मैं कुछ न्यू अपडेट भी लाने वाला हूं अपने चैनल पर। अगर आप सब्सक्राइब किए रहेंगे तो उस अपडेट को आप देख पाओगे, जो कि क्रिप्टो से भी रिलेटेड ही रहेगा, जो कि आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है गाइज। अब यहाँ पर जो सेकंड बात है यहाँ पर केवाईसी का, तो केवाईसी से रिलेटेड जो यहाँ पर अनाउंसमेंट किया गया है, अनाउंसमेंट में यह बताया गया है कि जिन पाइनियर्स का केवाईसी अभी कंप्लीट नहीं हुआ है वो अपने पाई के जो पाई ब्राउजर है उसमें पाई केवाईसी के ऑप्शन में देखते रहें, उनका कभी भी यहाँ पर जो है कि अपडेट आ सकता है केवाईसी के लिए। और जिन लोगों का केवाईसी कंप्लीट नहीं हुआ है गाइज, वो अगर इस तरीके से यहाँ पर हो सकता है कि अपना जो उनका पाई अकाउंट है, जैसे मैं यहाँ पर फिर से चलता हूँ, जो थ्री डॉट है, थ्री डॉट के ऑप्शन पर चलते हैं तो यहाँ पर एक प्रोफाइल का ऑप्शन आ जाएगा। प्रोफाइल के ऑप्शन पे यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है अकाउंट वेरिफिकेशन का। तो बहुत से ऐसे यूजर्स हैं जिन्होंने यहाँ पर तीन में से किसी एक में ही अपना जो है कि वेरीफाई किया होगा, किसी एक में, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपका केवाईसी कंप्लीट नहीं हुआ है, जो प्रोसेस है वेरिफिकेशन का, फ़ोन नंबर से, फेसबुक से और मेल एड्रेस से, ये तीनों आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर राइट चिन्ह शो कर रहा है। इससे क्या होगा गाइज कि जो प्रोसेस है केवाईसी का उन तक ज़्यादा एसेस हो रहा है जिनका यहाँ पर अकाउंट वेरिफिकेशन ऑलरेडी है, ठीक है। तो इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर जो कोर टीम ने मेंशन किया है Migration डिटेल्स में कि केवाईसी के लिए गाइज अभी क्या है कि 32 मिलियन पर्सन का यहाँ पर केवाईसी होना बाकी है, इसलिए आप अपने केवाईसी का इंतजार कीजिए, किसी भी प्रकार से किसी थर्ड पार्टी पर विश्वास न कीजिएगा, ठीक है। केवाईसी का जो भी इंफॉर्मेशन या नोटिफिकेशन होगा आपके पाई के होम स्क्रीन पर ही आ जाएंगे। ओके गाइज, आगे हम यहाँ पर बात करते हैं जो थर्ड ऑप्शन है यहाँ पर, थर्ड जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर अगर आपने मेननेट में पाई को माइग्रेट कर दिया है, पाई कॉइन को माइग्रेट कर दिया है, तो यहाँ पर गाइज आप आने वाले समय में गुड एंड सर्विस को Buy&Sell कर पाओगे। और इसके साथ साथ में गाइज यहाँ पर मेंशन किया गया है कि यहाँ पर आप जो है कि थर्ड पार्टी फॉर एग्जांपल जो एप्लीकेशंस हैं जिस पर, जिस प्लेटफॉर्म पर आप बहुत सारे प्रोडक्ट्स को Buy&Sell कर पाओगे, जिसका इंफॉर्मेशन इन्होंने यहाँ पर दिया है। तो जैसे कि इसको हम थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर दिया है, आगे यहाँ पर दिया है कि pioneers who are both KYC, यानी कि जिनका केवाईसी कंप्लीट हो गया है और अपने पाई कॉइन को माइग्रेट कर दिया है, will be able to spend their Pi on Pi apps, ठीक है गाइस, मतलब कि वो स्पेंड करने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। Boosting utilities creation and boost trapping the Pi ecosystem before the open network, ठीक है गाइस। तो ये सारा प्रोसेस है। इसके साथ में आगे बताया गया है कि some of such Pi app will soon be available for pioneers after the pending period post migration. तो यहाँ पर यह बताया गया है कि कुछ पाई एप्लीकेशन बहुत जल्दी लॉन्च किए जाएंगे जिस पर से आप प्रोडक्ट को पाई में पे करके उस प्रोडक्ट को आप अपने घर पे मंगवा सकते हैं, जो कि आपके लिए गुड न्यूज़ है, ठीक है। हालांकि अभी भी आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहे होंगे कि एक पाई की वैल्यू कितनी जाएगी, उस पर थोड़ा सा आप इंतजार कीजिए, वो भी मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगा। ये जो अपडेट है गाइज ओवरऑल मैंने सारा यहाँ पर कवर कर लिया है। पहले जैसे कि मैंने बताया गाइज कि केवाईसी जिनका केवाईसी का प्रोसेस कैसे करना है, और साथ में गाइज यहाँ पर जो पाई Migration का है जो कि अभी प्रोग्रेस में है, ये वही पर्सन कर सकता है जिसका केवाईसी कंप्लीट हुआ होगा, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि आपने ये सारा प्रोसेस कर लिया होगा। अगर आपका केवाईसी नहीं आया होगा, नोटिफिकेशन नहीं आया होगा, तो आपको इंतज़ार करने के अलावा और कोई दूसरा ऑप्शन आपके पास नहीं है, इसका आप ध्यान रखिएगा। और गाइज यहाँ पर जो है कि पाई की वैल्यू होने के बाद हम इसे बहुत ही जल्द ही Pi Apps पर जो है कि यूज कर पाएंगे, यानी कि पेमेंट के रूप में यूज कर पाएंगे, ठीक है। तो ये अपडेट रहा, ये जो जैसे कि आज का जो अपडेट है इस पर। अब हम बात करते हैं गाइज कि जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गाइज यहाँ पर जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको बताया है कि pi network में पाई कॉइन की माइनिंग करना ही इम्पॉर्टेंट नहीं है, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि आप अपने पाई कॉइन को किस प्रकार से सेफ रख सकते हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में वहाँ पर एक स्क्रीनशॉट के थ्रू दिखाया था कि कुछ हैकर्स जो है कि यहाँ पर लिंक शेयर कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर आने वाले समय में पाई ब्राउज़र के मेननेट में ही हमारा जितने भी कॉइन्स रहेंगे, पाई कॉइन्स वहाँ पर रहेगा, और वो जो हैकर्स होंगे बहुत यहाँ पर मेथड यूज करेंगे आपके मेननेट तक एक्सेस करने का, जिसके लिए वो लिंक प्रोवाइड करा सकते हैं, आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या किसी तरीके से आपको लालच दे करके किसी भी तरीके से आपके पाई मेननेट में एक्सेस करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर गाइज आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि यहाँ पर आपको दो चीज़ें फॉलो करनी है। पहला, पाई एप्लीकेशन में जो नोटिफिकेशन आता है उसे ही आप 100% विश्वास कीजिए, और दूसरा यहाँ पर जो स्कैमर्स हैं, यानी कि स्कैमर्स के द्वारा जो लिंक शेयर किया जाता है उस पर कभी भी आप क्लिक ना करें, जिससे यहाँ पर, क्योंकि अगर यहाँ पर जो पिछले तीन साल से pi network में जो माइनिंग कर रहे हैं और जो कंटिन्यू हम हमारा वीडियो देख रहे हैं, उन्हें तो यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशंस और जानकारी होगा, लेकिन जो न्यू यूजर्स हैं उनके लिए यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, क्योंकि वो क्या है कि यहाँ पर ये भी हो सकता है कि अपने पाई का यहाँ पर जो पाई कॉइन है इसकी स्पीड बढ़ाने का भी वो प्रोसेस काफ़ी चेक करते होंगे, या तो यूट्यूब पर या गूगल पे सर्च करते होंगे कि how to जो है कि यहाँ पर पाई कॉइन्स को इंक्रीज करने का प्रोसेस वो देखते होंगे। तो ऐसे में गलत तरीके से स्कैमर्स के भी हाथ वो आ सकते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बताया हूँ कि आप दो एप्लीकेशन पर ही अभी फोकस कीजिए, इसके अलावा थर्ड एप्लीकेशन पे आपको बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। और वो पहला और दूसरा एप्लीकेशन है pi network application और दूसरा है पाई ब्राउजर का। ओके गाइज, तो ये रहा। अब वीडियो के अंत में मैं डिस्कस यहाँ पर करने वाला हूँ गाइज कि एक पाई की वैल्यू कितना हो सकता है। तो जैसा ही गाइज अभी यहाँ पर पाई टुडे का जो ट्रेंडिंग चल रहा है, जिसमें कि बहुत से जो ऐसे आर्टिस्ट हैं अपनी कलाकारी शो करा रहे हैं और पाई की जो यहाँ पर पाई टुडे में पेड करके अपना योगदान दे रहे हैं, ठीक है। इसके साथ में गाइज पाई कॉइन की वैल्यू की अगर बात की जाए तो पाई कॉइन की अगर आप देखेंगे तो ऐसे बहुत सारे एनजीओ हैं जो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं, जो कि स्टार्टिंग में गाइज यहाँ पर 314 डॉलर का एस्टिमेट लगाया जा रहा है वन पाई की वैल्यू, ठीक है, वन पाई की। लेकिन गाइज यहाँ पर 314 मैंने क्यों लिया, जैसे कि गाइज यहाँ पर वन पाई की अगर वैल्यू देखा जाए मैथमेटिकल रूप में तो ये 3.14 एंड समथिंग होता है, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर 3.14 है, लेकिन वन पाई, एक पाई इतना पॉपुलर हो रहा है pi network, जिसकी आने वाले समय में जो वैल्यू है यहाँ पर मुझे तो लगता है गाइज कि यहाँ पर थ्री, तीन सौ चौदह जो डॉलर है इससे भी कहीं ज़्यादा जाने की उम्मीद है, ठीक है। हालांकि अभी तो कुछ नहीं कह सकते हैं क्योंकि pi network जो कोर टीम है, pi network की कोर टीम का कोई ऐसा ऑफिशियल यहाँ पर अनाउंसमेंट नहीं, नहीं है पाई कॉइन की वैल्यू को लेकर। लेकिन फिर भी गाइज आप इतना समझ लीजिए कि एक जो पाई है इसकी जो भी यहाँ पर प्राइस होगा वो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, यानी कि बहुत ही, यानी कि गाइज यहाँ पर अगर आपके पास हंड्रेड पाई होएंगे तो आप अपने सपने को पूरा करने की क्षमता रखते हैं, ठीक है। pi network गाइज कोई छोटी मोटी कम्युनिटी नहीं है, एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है। साथ में pi network खुद का ब्लॉकचेन है और जैसा कि गाइज जानते हैं कि कोई किसी भी cryptocurrency का अगर वो खुद के ब्लॉकचेन के कॉन्सेप्ट पे चल रहा है तो कितना भी रिसेशन आ जाए उसके प्राइस में बहुत ही कम मार्केट में डंप देखने को मिलता है। गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक एक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।